jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Ranchi में शुरू हुआ अंडर 17 जूनियर नेशनल कुश्ती। Ranchi में होटवार के शहीद गणपत राय इंडोर स्टेडियम में शुक्रवार से शुरू हुए अंडर 17 जूनियर नेशनल कुश्ती प्रतियोगिता में देश भर के 400 से अधिक युवा पहलवान अपना जलवा दिखाने को तैयार हैं। बता दें, प्रतियोगिता का उद्घाटन दोपहर 12 बजे मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने किया। इस प्रतियोगिता में देश भर की 27 महिला व पुरुष टीमें भाग ले रहे हैं। प्रतियोगिता में 30 गोल्ड, 30 सिल्वर और 60 ब्रॉन्ज दाव पर हैं। शुक्रवार सुबह 8 बजे से पहलवानों का वजन किया गया। इसके बाद प्रारंभिक मुकाबले शुरू हुए। जूनियर नेशनल कुश्ती प्रतियोगिता 2 दिन चलेगी। इसके बाद फेडरेशन कप सीनियर कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन इसी स्टेडियम में किया जाएगा। लातेहार के दोकर जंगल में पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़। लातेहार में बालूमाथ थाना क्षेत्र के लक्षीपुर दोकर जंगल में शुक्रवार को पुलिस और जेजेएमपी के उग्रवादियों के बीच मुठभेड़ हो गई। पुलिस को भारी पड़ता देख उग्रवादी जंगल का फायदा उठाकर भागने में सफल रहे। इस दौरान दोनों ओर से लगभग 50 से 60 राउंड गोलियां चलने की खबर है। बता दें, पुलिस ने मुठभेड़ के बाद जंगल में सर्च ऑपरेशन चलाकर उग्रवादियों का दैनिक उपयोग में लाने वाले कई सामानों को बरामद किया। प्राप्त जानकारी के अनुसार लातेहार पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन को गुप्त सूचना मिली थी कि बालूमाथ थाना क्षेत्र के लक्षीपुर दोकर जंगल में जेजेएमपी के उग्रवादियों का जमावड़ा है और कोई बड़ी घटना को अंजाम देने की फिराक में है। Ranchi में दो युवतियों से गैंग रेप। Jharkhand की राजधानी Ranchi में दो युवतियों के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया गया। 6 युवकों ने देर रात इस घटना को अंजाम दिया है। गैंग रेप के बाद दोनों युवतियों को जान से मारने की भी धमकी दी गई थी। पीड़िताओं के द्वारा तुपुदाना ओपी में इस मामले की शिकायत की गई। पुलिस ने जानकारी मिलने के साथ ही कार्रवाई की और 4 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। इनमें एक नाबालिग शामिल है। उधर दोनों युवतियों को मेडिकल टेस्ट के लिए भेज दिया गया है। पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। Jharkhand में बारिश के साथ वज्रपात। Jharkhand में 16 अप्रैल से मौसम का मिजाज बदलने की संभावना है। कहीं कहीं बादल के साथ बूंदाबांदी हो सकती है। इससे मौसम में बदलाव दिख सकता है। हालांकि गर्मी से राहत मिलने के आसार कम ही हैं। मौसम केंद्र द्वारा जारी पूर्वानुमान के मुताबिक 16 अप्रैल से 20 अप्रैल तक मेघ गर्जन के साथ बारिश के आसार हैं। राज्य के पूर्वी, उत्तर पूर्वी, निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं कहीं बादल के साथ मेघ गर्जन हो सकता है और इस दौरान बारिश की संभावना है। वज्रपात की भी आशंका व्यक्त की गई है।
यूक्रेन से लौटे विद्यार्थी सीधे ले सकते हैं नामांकन। रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध के बीच भारत लौटे इंजीनियरिंग, मेडिकल सहित अन्य कोर्स के विद्यार्थियों को आगे की पढ़ाई जारी रखने के लिए अवसर मुहैया कराया गया है। भारत लौटे विद्यार्थी अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। ऐसे प्रभावित विद्यार्थी चाहते हैं तो वे राज्य के विश्वविद्यालय अंतर्गत संस्थानों में लेटरल एंट्री के तहत नामांकन ले सकते हैं। केंद्र के निर्देश पर अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद के सलाहकार डॉक्टर रमेश ने Jharkhand यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी सहित अन्य विश्वविद्यालय के कुलपति को पत्र भेजकर ऐसे विद्यार्थियों की मदद करने का निर्देश दिया है। पंचायतों में धारा 144 लागू, धरना प्रदर्शन पर बैन। पंचायत चुनाव की घोषणा के साथ ही राज्य के ग्रामीण क्षेत्र में धारा 144 लागू कर दी गई है। चुनाव की घोषणा के बाद प्रत्याशियों की गतिविधियों में होने वाली वृद्धि और आपसी प्रतिद्वंदी के कारण सामाजिक तनाव बढ़ने की आशंका को देखते हुए पुख्ता व्यवस्था की गई है। भयमुक्त, शांतिपूर्ण विधि व्यवस्था और निष्पक्ष मतदान के लिए निषेधाज्ञा लागू किया गया है। बता दें, निषेधाज्ञा के दौरान सड़कों पर धरना प्रदर्शन या मांगों के समर्थन में कोई भी आयोजन करने पर रोक लगाई गई है। केंद्रीय मंत्रियों के Jharkhand दौरे पर जेएमएम को आपत्ति। झामुमो ने केंद्रीय मंत्रियों के Jharkhand में हो रहे सरकारी कार्यक्रम परिदर्शन पर आपत्ति जताई है। पार्टी के वरिष्ठ नेता विनोद पांडे ने कहा है कि Jharkhand में हो रहे पंचायत चुनाव को प्रभावित करने के लिए भाजपा की ओर से केंद्रीय मंत्रियों के सरकारी कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। यह चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन है। पार्टी केंद्रीय मंत्रियों के परिदर्शन कार्यक्रम पर रोक लगाने व उनके खिलाफ आचार संहिता उल्लंघन के तहत कार्रवाई करने की मांग को लेकर 15 अप्रैल को राज्य चुनाव आयोग में शिकायत दर्ज कराएगी। सरांडा जंगल में गांव बसाने की तैयारी। एशिया के सबसे घना साल के जंगल के रूप में प्रसिद्ध Jharkhand के सरांडा में पिछले कई सालों से अवैध रूप से गांव बस रहे हैं। इसके लिए पेड़ों को काटकर हरियाली खत्म की जा रही है। एक बार फिर कोलबोगा गांव के समीप कोयना वन प्रक्षेत्र की अंकुआ कंपार्टमेंट संख्या 48 में घुसपैठ कर गांव बसाने की कोशिश को गुरुवार को नाकाम कर दिया गया है। हालांकि 10 हेक्टेयर जमीन पर मौजूद सैकड़ों पेड़ों को 5 दिनों में काट दिया गया। वन विभाग व सीआरपीएफ की टीम ने मनोहरपुर, आनंदपुर, गोइलकेरा, खुट्टी, बानो आदि इलाकों से आकर जंगल में बसने की कोशिश कर रहे 55 लोगों को जंगल से निकाल दिया है। बिहार से बाबा धाम जा रही स्कॉर्पियो का देवघर में हादसा, 4 की मौत। बिहार के कटिहार से Jharkhand के देवघर जा रही एक स्कॉर्पियो मोहनपुर थाना अंतर्गत जमुनिया के पास भीषण हादसे का शिकार हो गई। इस हादसे में गाड़ी में सवार 6 लोगों में 4 लोगों की मौत हो गई, जबकि सभी लोग गाड़ी में सवार होकर बाबा धाम जा रहे थे। अचानक रास्ते में चालक को नींद आ गई और झपकी लेने के दौरान गाड़ी अनियंत्रित होकर सड़क किनारे एक पेड़ में टकरा गई।
Jharkhand में महिला कर्मचारी की घर में घुसकर हत्या। Jharkhand के आदित्यपुर में स्वर्ण रेखा बहुउद्देशीय परियोजना की महिला कर्मचारी उषा रानी महतो 22 वर्षीय की आदित्यपुर की सालडीह कॉलोनी स्थित घर में गला रेतकर हत्या कर दी गई। उषा रानी महतो चांडिल कॉम्प्लेक्स के मुख्य अभियंता कार्यालय में कनीय लिपिक थी। वह मूल रूप से चाकुलिया की रहने वाली थी। इनकी शादी तय हो चुकी थी। शादी से पहले ही इनकी बेरहमी से हत्या कर दी गई है। अढ़ाई आखर प्रेम के में दिखे कला के अलग अलग रंग। आज़ादी के 75 वर्ष के अवसर पर भारतीय जन नाट्य संघ की पहल पर राष्ट्रीय सांस्कृतिक यात्रा निकाली जा रही है। इनका नाम है अढ़ाई आखर प्रेम का। गुरुवार को इस यात्रा के अंतर्गत मोराबादी स्थित डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजातीय शोध संस्थान में सांस्कृतिक कार्यक्रम हुआ। बता दें, Jharkhand के 5 सांस्कृतिक व्यक्तित्व को सम्मानित किया गया। PLFI zonal commander Lanka Pahan समेत 6 के खिलाफ केस दर्ज। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले के बंद गांव में मंगलवार की रात को PLFI के जोनल कमांडर लांका पाहन एवं उनके सदस्य ने सड़क निर्माण करा रही कंपनी के कर्मचारियों के साथ मारपीट की थी। इसके बाद लांका पाहन एवं उनके 6 सदस्यों के खिलाफ बंद गांव थाना में मारपीट की घटना का मामला दर्ज किया गया है। पुलिस लांका पाहन के खिलाफ सर्च अभियान चला रही है, लेकिन अब तक पुलिस को कोई सफलता नहीं मिल पाई है। लुंगा गांव की सामुदायिक जल पहल। Jharkhand राज्य के गुमला जिले के रायडीह प्रखंड में स्थित नवासी आदिवासी परिवार वाला प्राकृतिक सौंदर्य का धनी गांव है लुंगा। बता दें, इस गांव में खाद्यान्न एवं पोषण सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए जल संरचनाओं के साज संवार की विशेष सामुदायिक पहल की जा रही है। जलवायु परिवर्तन के साथ बढ़ते जल संकट को रोकने में इस तरह की कोशिश का न सिर्फ महत्वपूर्ण योगदान है, बल्कि टिकाऊ खेती की अवधारणा को मूर्त रूप देने में सामुदायिक जल प्रबंधन एक आवश्यक प्रक्रिया है। वर्ल्ड एथलेटिक्स में खेलेंगी गुमला की सुप्रीति। Jharkhand के गुमला जिले के एक छोटे से गांव बुरहू की रहने वाली सुप्रीति कच्छप खिलाड़ी ने 3 साल तक केवल दाल भात खाकर अभ्यास किया और अपनी प्रतिभा के दम पर इस मुकाम तक पहुंची। बता दें, 3 साल के बाद इसे भोपाल के साई सेंटर में जगह मिली और इसकी प्रतिभा में निखार आया। इस खिलाड़ी की कहानी ऐसी है कि इनको देखकर बाकी बालिका एथलेटिक्सों को आगे बढ़ने का रास्ता मिल सकता है। बता दें, सुप्रीति ने कम समय में ही अपनी प्रतिभा के दम पर विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई किया है। इसका आयोजन 2 से 7 अगस्त तक कोलंबिया में होना है। इससे पहले सुप्रीति 3000 मीटर दौड़ में रिकॉर्ड भी बना चुकी है। एक ही महीने में 2 बार वेतन लेने पर घिरे मंत्री बन्ना गुप्ता। कोरोना महामारी के दौरान बेहतर कार्य करने वाले कर्मियों की सूची में खुद का नाम जोड़ने वाले स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की चौतरफा घेराबंदी शुरू हो गई है। वरिष्ठ विधायक सरजू राय द्वारा यह मामला उठाए जाने के बाद अब मुख्य विपक्षी दल भाजपा ने भी सवाल उठाया है। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने शुक्रवार प्रदेश मुख्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस प्रकरण को बड़ा घोटाला बताया और मुख्यमंत्री Hemant सोरेन से बन्ना गुप्ता को बर्खास्त करने की मांग की है।